आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे how to get into IITs. IIT India के one of the most elite institutes हैं और एक बार अगर आप IIT का सिलेक्शन हो जाता है तो ये समझिए कि आपका माइंडसेट इतना सही तरह से बन के निकलेगा, आपको लाइफ के हर कदम पर उसकी बहुत ज़रूरत होगी और आपको दूसरों से अलग डिस्टिंग्विश करेगा। तो क्या हैं तीन कदम जिनके माध्यम से आप IIT में एंटर कर सकते हैं? आइए चलकर शुरुआत करते हैं। IIT में जाना कोई आसान कार्य नहीं है दोस्तों, पहले हम बता दें it's a very big uphill task, बहुत कठिन परिश्रम करना पड़ता है और इसको आप कैसे जा पाएंगे ये हम बताएंगे इस वीडियो में। हमारा खुद IIT में सिलेक्शन हुआ है तो कुछ अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर आपको ये सारी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सेट एक्सपेक्टेशन करना देना चाहते हैं कि हम यहाँ पर क्या ये सब हल करना चाहेंगे कि कैसे मैथ्स की प्रॉब्लम सॉल्व की जाए IIT की, या फिर केमिस्ट्री की इक्वेशंस को कैसे सॉल्व किया जाए, या फिर फिजिक्स की हार्ड प्रॉब्लम्स को कैसे इजीली सॉल्व किया जाए। जी नहीं, हम ये सब यहाँ कुछ नहीं बात करेंगे। हम यहाँ बात करेंगे तीन बेसिक चीज़ों की जिनके थ्रू आपको ये सब कर सकते हैं और IIT में आपका सिलेक्शन हो सकता है। आप चाहे कोई सी भी IIT हो, प्रिंसिपल रिमेन्स द सेम, आपको मेहनत करनी होगी और आपको पता ही है ऑलरेडी ये हमारी टॉप सिक्स IITs हैं जिसमें से रैंकिंग वाइज IIT बॉम्बे सबसे ऊपर है और संस्थापना की दृष्टि से IIT रुड़की सबसे पुरानी है। तो डिपेंडिंग ऑन आप कौन सा पसंद करना चाहेंगे, क्या पसंद करना चाहेंगे, वो we will leave it to you. यहाँ पर हम इसके बारे में ज़्यादा डिटेल चर्चा नहीं करेंगे। पर हम बात क्या कर रहे हैं सबसे पहले यहाँ पर कि आपको अपने थॉट प्रोसेस को सबसे important ऑर्गेनाइज करना होता है। अगर आपको फील होता है कि कहीं पे आप सोच रहे हैं और जेल में बंद होकर सोच रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका माइंड फ्री होना चाहिए और आपको अपने थॉट्स को एक सिस्टमेटिक वे में अरेंज करके रखना है हर चीज़ के लिए। ये सबसे पहली चीज़ होगी आपको जो आपके माइंड को सीखनी है कि कैसे आप अपने थॉट्स को अरेंज करें और कैसे उनको फिर फाइनली रिप्रेजेंट करें। सबसे पहला कदम जो है, पहले अपनी पसंदीदा IIT का चयन करना चाहिए आपको। जैसे हमने बताया है, कुछ भी रीज़न हो सकता है आपका, उसमें से आपको डिसाइड करना है कि कौन सी आपकी फेवरेट IIT है। ये क्यों important है अब हम बताते हैं। देखिए, एक बार अगर आपने कौन सी IIT है और क्यों उसका सिलेक्शन है किया है आपने, तो पहले तो आप डिसाइड कीजिए कि कौन सी IIT आपको पसंद है और दूसरा उसके बाद में फिर बताइए क्यों आप उसको करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हो सकता है आप रुड़की के आसपास रहने वाले हैं बंदे तो आप और बंदी, तो आपको चाहिए कि आप घर के पास रहें तो ये एक रीज़न हो सकता है। दूसरा, कोई आपके रिलेटिव गए हो वहाँ पर, या तीसरा, कोई आपका पर्सनल अटैचमेंट हो वहाँ से, फ्रेंड्स हो, फ्रेंड फैमिली हो, जैसे भी है आपको डिसाइड करना है कि क्यों, कौन है। फिर आपको जब आपने अपना एक बार सेट कर दिया कि आपको इस IIT में जाना है, देन आपको सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है। जैसे एक समय की बात है, महाभारत में जब गुरु द्रोणाचार्य जी ने सब पांडवों और कौरवों से पूछा कि आपको क्या दिख रहा है, जब उन्होंने एक पक्षी की आंख बेचने के लिए बोला, तो सिर्फ एक विद्यार्थी था जिसने बताया कि मुझे गुरुजी सिर्फ और सिर्फ पक्षी की आंख दिख रही है, उसके अलावा कुछ नहीं दिख रहा है। तो ये सब आपको ध्यान रखना है कि जब आपने एक बार एक चीज़ का सिलेक्शन कर लिया तो पूरी फोकस के साथ उसको अचीव करने की कोशिश करनी है। फोकस के बगैर कुछ नहीं हो सकता है दोस्तों। IIT का सबसे पहला प्रिंसिपल है जाने के लिए, या किसी भी College को आपको सिलेक्शन होना है तो सबसे पहला प्रिंसिपल है कि आपको फोकस होना चाहिए, आपके गोल क्लियर होने चाहिए और आपका फोकस होना चाहिए। IIT में ये ध्यान रखिए दोस्तों, एक गलत क्वेश्चन जीरो मार्क्स या माइनस वन मार्क्स नहीं होता है, वो आपकी लाइफ लॉन्ग की प्रॉब्लम हो सकती है, जिसकी वजह से हो सकता है आपकी फेवरेट IIT आपको ना मिले या फिर आपका फेवरेट सब्जेक्ट उस IIT में ना मिले, Engineering स्ट्रीम उस IIT में ना मिले। तो प्लीज़ स्टे फोकस, जो करते हैं फोकस के साथ कीजिए और don't lose your focus at all. जो सेकंड स्टेप है, आपको सकारात्मक विचार लाने हैं, आपको पॉजिटिव थिंकिंग करनी है। पॉजिटिव थिंकिंग से होता क्या है, आपके माइंड में हमेशा डिफरेंट डिफरेंट थॉट्स चलते रहते हैं, कोई पॉजिटिव होते हैं, कोई नेगेटिव होते हैं। पर जब आप पॉजिटिव सोचते हैं तो एनवायरनमेंट की सारी पॉजिटिव एनर्जी आपके माइंड के पास आती है और आपको एनर्जाइज करती है आपके गोल्स को अचीव करने के लिए। तो इसलिए positive thinking is very important. हमेशा कहिए मैं जा सकता हूं और मैं जाऊंगा, मैं IIT में जा सकता हूं और मैं IIT में जाऊंगा, इस तरह सोच के रहेंगे तो आप डेफिनेटली कंप्लीट कर पाएंगे। यदि आप अपने आप पर विश्वास करते हैं तभी सब कुछ संभव हो सकता है, चाहे आप किसी भी काम के लिए चाहें, चाहे आपका सिलेक्शन हो किसी जगह पर या फिर आगे लाइफ में आपका कोई भी गोल हो, जब तक आप अपने आप पर विश्वास नहीं करेंगे तब तक आप उसको नहीं पा सकते हैं। और एक बार आपने विश्वास कर लिया तो फिर कोई आपको छोड़ नहीं सकता, ये पूरी यूनिवर्स की एनर्जी आपको, पॉजिटिव एनर्जी आपको आके मिलेगी। अपने माइंड को ऑर्गेनाइज कीजिए, हर चीज़ आपको पढ़नी है, हर चीज़ में आपको सोचना है कि कैसे करना है। थोड़ा फिजिकल एक्टिविटी भी होनी है, आपको थोड़ा एंटरटेनमेंट भी करना है, बट हर चीज़ के लिए टाइम सेट कीजिए, हर चीज़ के लिए अपना काम कीजिए, अपना फोकस हर जगह रखिए और अपने माइंड को पूरी तरह से ऑर्गेनाइज रखिए। और जो तीसरा सबसे important कदम है वो है टाइम मैनेजमेंट का।
टाइम मैनेजमेंट क्यों important है दोस्तों, इस बात को समझिए, और ये लाइफ लॉन्ग आपके काम आएगी जब आपने टाइम मैनेजमेंट एक बार सीख लिया। देखिए, सबके पास बराबर समय होता है, सबको अपनी नित्य प्रक्रियाएं करनी होती हैं, नेचुरल कॉल सबको होती है, भूख सबको लगती है, पर आप उसको कैसे ऑर्गेनाइज करेंगे, कैसे आप इस समय में ब्रेक लेके अपना काम करेंगे। जैसे आपके पास अगर हम एग्जाम्पल बताते हैं, आपको अगर काम करना है अपना मैथ्स का, और मैथ्स के बीच में आप अपने छोटे-छोटे सब्जेक्ट जो इजी हैं, सपोज हिंदी हो गया या इंग्लिश हो गया, उसको रखिए बीच में, ताकि आपका माइंड थोड़ा सा रिलैक्स हो उस टाइम पर, और फिर आप अपने अगले सब्जेक्ट्स फिजिक्स या केमिस्ट्री के लिए फिर तैयार हो जाए। तो एक टफ सब्जेक्ट, फिर एक छोटा सब्जेक्ट ईजी, फिर एक टफ सब्जेक्ट, तो इस तरह से आप अगर टाइम मैनेजमेंट करेंगे तो उसका बहुत बढ़िया रहेगा। ब्रेक जब लें तो ये सब काम इस सब में कर सकते हैं। जैसे आप खाना खाना है तो ऐसा टाइम पर खाना खाइए अपने हिसाब से कि जब आपने फॉर एग्जांपल आप दो घंटे की स्टडी करना चाहते हैं मैथ्स की, दो घंटे की स्टडी के बाद ही आप खाना खाएंगे, तो उससे आपका फोकस भी बढ़ेगा और आपका इफेक्टिव टाइम यूटिलाइजेशन भी होगा। घर वालों को बोलिए कि खाना मैं जब खाऊंगा जब मेरा टाइम होगा, ना कि जब खाना बन गया आओ खाना खाओ, ऐसे नहीं। सबके पास चौबीस घंटे होते हैं दिन में, तो अपने घंटे का अच्छी तरह से, अपने समय का अच्छी तरह से प्रयोग कीजिए और इस तरह से ब्रेक लीजिए कि वो उसको इफेक्टिवली यूज कर जाए। और इस इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट का टाइम कब होगा? अभी आपने जब भी वीडियो देखना शुरू किया तभी से आप अपना टाइम मैनेजमेंट शुरू कीजिए ताकि इसको आप राइट now implement कर सकें। जी हाँ, अगर आप तैयार नहीं हैं अभी काम करने के लिए, अभी अपने आप को टाइम ऑर्गेनाइज करने के लिए, तो हो सकता है आपको नहीं मिले IIT. नेक्स्ट, पसंदीदा विषय, जो भी आपका फेवरेट सब्जेक्ट है उसको आपको टाइम देना है। टाइम कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है ये भी ध्यान रखिए। IIT में जब एंट्रेंस करते हैं तो आपका ओवरऑल स्कोर देखा जाता है। तीनों सब्जेक्ट में आपको पास होना है और साथ में एक सब्जेक्ट में आपको बहुत बढ़िया नंबर लाने हैं ताकि आपकी रैंकिंग अच्छी रहे। तो हम जब करते थे अपना काम, हमारा मैथ्स फेवरेट सब्जेक्ट था, तो हम उसमें forty percent of our time उसमें डेडिकेट किया करते थे, जो भी हमारा IIT का स्टडी था। तो बाकी सिक्सटी परसेंट का कैसे करेंगे, उसको तीस, तीस परसेंट में आप अपने अकॉर्डिंगली फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में हमने डिसाइड किया था। जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट है आप उसको ज़्यादा टाइम दीजिए, क्योंकि उसमें जब आप टेन परसेंट ज़्यादा टाइम देंगे रिलेटिवली अदर सब्जेक्ट के, वो आपको टेन परसेंट ज़्यादा मार्क्स नहीं देगा, वो आपको कम से कम थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा मार्क्स देगा अदर सब्जेक्ट के। क्यों कह रहे हैं फेवरेट इतना important क्यों है, आइए समझाते हैं इस बात को। देखिए, आप चाहे मैथ्स हो, चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे कोई भी आपका फेवरेट सब्जेक्ट हो, कोई फर्क नहीं है, पर अगर आपको फेवरेट सब्जेक्ट है तो उसकी कुछ बैकग्राउंड होता है, उसका रीज़न होता है, उसकी चाइल्डहुड मेमोरीज जुड़ी रहती हैं उसके साथ में आपकी, तो इसलिए वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में सबसे ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, सबसे ज़्यादा यूटिलाइज कर सकते हैं आप उसको अपने हिसाब से। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन दबाना, और सबसे important बात आपको बताना चाहते हैं, डिस्ट्रैक्शन। जब भी आप पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपके डिस्ट्रैक्शन रहेंगे। क्या डिस्ट्रैक्शन हो सकते हैं? थोड़ी थोड़ी देर बाद आपका मन करेगा चलो देखते हैं फेसबुक क्या करना चाहिए, चलो देखते हैं इंस्टाग्राम में क्या चल रहा है, हमारा फेवरेट स्टार क्या कर रहा है, हमारा फेवरेट पॉलिटिशियन लीडर क्या कर रहा है, या फिर हमारा फेवरेट क्रिकेटर क्या कर रहा है। व्हाट्सएप ग्रुप आते रहते हैं मैसेज कि आज ये हो गया वो हो गया, तो वो सब पे थोड़ा डिस्ट्रैक्शन होता है। और साथ में यूट्यूब एक डिस्ट्रैक्शन भी रहता है थोड़ा सा। उसको आपको क्या एडवाइस है हमारी कि इन सब चीज़ के लिए आपको सीमित उपयोग करना है। सीमित उपयोग करने का क्या कैसे कर सकते हैं आप? हम ये नहीं कह रहे आप इन सब का परित्याग कर दीजिए, जी नहीं, वो हमारी सलाह नहीं है। आप लिमिटेड यूज़ करेंगे, कैसे और कितने टाइम पर यूज़ करना है ये भी बहुत important है। आप ऐसा नहीं कि सुबह उठते के साथ सबसे पहले आप अपना फेसबुक देखते हैं या व्हाट्सएप मैसेज देखते हैं, जी नहीं। आप स्टूडेंट हैं तो आप उसके लिए सबसे लास्ट में काम कीजिए, उसको सबसे लास्ट में रखिए। आखिर में जब आपका खाना खाने का टाइम है उससे पहले आप देखिए कि आपका कोई important मैसेज तो नहीं है, फॉर एग्जाम्पल। इस तरह से आपको अपना टाइम मैनेजमेंट करना है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इससे कुछ सीखने को मिला है और आपको ऑल द बेस्ट। और आपको मैं विश्व हो, हो सकता है कि आपको ये काम बहुत बढ़िया तरह से मिल जाए। All the best to you. जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।